आज तक लोगों को नहीं मालूम की पूजन करने बैठते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं पर सबसे पहला काम मंदिर में बिना पंडित के सबसे पहला काम कौन सा होता है तो सबसे पहला काम होता है भगवान को धन्यवाद देना कि आज भी आपने मुझे इस मंदिर में आपक राट भगवान के लिह chutी प्रसनता और आप के लिए ज़ए कोई इसकुति नहीं आती आपको कोई मंत्र नहीं आता आपकोसा मुझे ऐसा कि तर hops और सकते हो बड़ी कृपा करी जो कलस भर कर बी लए एक कितने लोगों का फायदा हा इसा हिनुधर्म पुराण में पद्मकुरान में किए लेकर जाती है और इसको देखकर कोई व्यक्ति निकल कर चले जाता है तो तो जिस व्यम्दिर कर आ पानी पानी प्रेम से दिजा रही अब फिरी का पानी था तो यह लोटे में मन भी नहीं माने अगर आप जल का पात्र भी लेकर जा रहे हो बहरा हुआ लेकर जा रहे हो तो कितनी प्रसंता की बात है हिंदू धर्म की बीती है जिस पात्र को हम जल चड़ाने लेकर जाते हैं उस पात्र में भगवान के चरणों का जल लाते हैं खाली पातर नहीं लाते हैं भगवान के चरणों का जल उन चरणों तक को लेकर आए घर में रखा समने अपने नेनों में लगाया हिदय में लगाया चितवर्ती में लगाया खाली पात्र हम लेकर वापिस नहीं आ रहे हैं शिव मंदर में जब जब जाओ जल चड़ाने के लिए जाओ पात्र तुमने संकर जी को पूरा पानी चड़ा भी दिया तो संकर के चड़ा रविंद का थोड़ा सा जल पात्र में डाल के भले दो बून लाओ चार गुंद लाओ इतना सा लाओ पर लाओ और उसको पूरे परिवार के नित्रों में जब लेकर आए हो चरणों तक तो लगाओ पर खाली पात्र नहीं लेकर खाली पात्र लाने में ज्यान दीजिए जब आप पूरा जल समर्पित कर देते हैं जल जल समर्पित भी पूरा करना है भगवान को चड़ा रहे तो पूरा समर्पन होना चीए पूरा समर्पन इसलिए शंकर भगवान को अदूरा समर्पन नहीं इसलिए श्रीफल भी पूर्ण चड़ता है क्योंकि भगवान के चरणकी जिवह रएगी तो हमारा आत्म कल्यान Engineer सोता ही हो जाएगा श्रूना कर देंगा पर कई लोगों की आदत रहती है और आपने भी गलती करी होगी गए होगे चणा कर भी आए होगे पूरा पानी भी उंडेल कर आए होगे तर चणा भी दिया चोड़ भी आए पर लेकर नहीं आए होगे कई कईनों कलती कर जाते हैं और फिर बात में कहते हैं हम तो इत्ते साल से पूजन कर रहा है भगवान हमारी सुनी नहीं दिया तो भगवान के मैं तो तैयार बेटा है पर तो नवा नवा के चली जा लेके तो कही जाए बगवान तो नहीं न कहा कि मेरे पास में भाया है मंगना कुछ मुझे जो इसलांग कराया है जीट ने पूरे घर में संपदा भरना मेरा काम है जहां मेरी चरन की द्रज पोच गई महां संपदा सुपता को में महां भाउच जाता हूँ पर लोग ले जाते हैं पूजन करते हैं कलश भी उंडेलते जल भी चड़ाते पर आते समय खाली लेकर आजाते भगवान को इतना बुरा लगता मेरे दरवाजे से खाली जाए मुझे कितना बुरा लगेगा जो आए वो भर कर जाए बहले दो बौंद लेकर आओ पर उसमें च समय देखे गरण सहीता में कहा गया जब आप घर से चल लेकर जाते हो भरısर तो यह सरश्टी की जितनी नदियां हैं प्रत्हवी पर जितनी नदियां जितने तलाब जितने सरोबर जितने कुंड जितने विराजमान उन सारे तीर्थों का जल जब आप घर से लेकर निकलते हो तो तीर्थ का संपून जल आपके कलस में आ जाता है और जब आप उस जल को शिव पर समर्पित कर देती हो और दो बून चरणा तक लेकर जब जाती हो तो शिव महा पुराण गर्ग सहीता पदम पुराण कहती है वो जल सा दरण नहीं रहता वो गंगा जल बनकर तुमारे घर को पवित्र करने के लिए पहुट जाता है वो पवित्र गंगा जल बनकर उसको लिकल प्रविश करता हम बार बार कहेंगे बगवान के मंदिर जब भी जाओना चेहरे पर पर संथा होना चाहिए किसी से मिलने बहुट आएंगी और ऐसे पोड़ जब दो खृष्टता नहीं माने देगा तुम सती महिया जल कर बस मह क्यों हो ईती माता सती के बस्म होने का करण क्या था सती को पिता पर उसे जादा कुरोज सतीमाता कुक्णी बेहनों पर आया कि मेरी इतनी बेहन ये 60 की 60 बेहन मेरे सामने खड़ी रही और में आई तो प्रेम से मुस्कुराई तक नहीं आप किसी किया जाओ और कोई किया पहुचे और जाते से या पहुचे और कहा जी जी रादे रादे जैसी आपने बोला उसके चेरे पर परसंता नहीं आए तो इसे घर में जाने सके फायदा एक और आप किसी किया जा रहे तो आपके चेरे पर भी परसंता होना चीज़ूर के बुजरू के पर परसंता होना चाहिए अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करें हर अर्माहा देओ